गुड मॉर्निंग। आज हम 25 मार्च 2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस द बेल आइकन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे 2021 की थीम क्या है? तो इसका सही आंसर है option C, the clock is ticking. The clock is ticking जो है वह वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे 2021 का थीम है। वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे जो कि 24 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। इसी दिन अठारह सौ बयासी में डॉक्टर रॉबर्ट कॉच, जिन्होंने एक बैक्टीरिया की खोज की थी जिससे टीबी जो है होता है, उस बैक्टीरिया की खोज की गई थी इसी दिन 24 मार्च को। उसी दिन को कमेमोरेट करते हुए यह डे जो है वह सेलिब्रेट किया जाता, सेलिब्रेट नहीं सॉरी ऑब्जर्व किया जाता है। ठीक है, लोगों को अवेयर किया जाता है टीबी के बारे में। ठीक है, इस बार की थीम मैंने आपको बताई दी। इंडिया का टारगेट है कि टीबी को ख़त्म करना है 2025 तक। यह जो टारगेट है वह वर्ल्ड के टारगेट का पाँच साल पहले ही इंडिया ने अपना टारगेट रखा है, क्योंकि वर्ल्ड का टारगेट है टीबी को एंड करना 2030 तक, इंडिया का टारगेट है 2025 तक। अगला क्वेश्चन है, अगर हम डिफेंस की बात करें, डिफेंस वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट द्वारा अभी जारी की गई परम सैन्य शक्ति सूचकांक रिपोर्ट के अनुसार सैन्य बल की ताकत के मामले में भारत की रैंक क्या है? यहाँ पर बात की जा रही है कि डिफेंस के पर्सपेक्टिव से जो स्ट्रॉन्गेस्ट मिलिट्री की जो रैंक निकाली गई है उसमें इंडिया की रैंक क्या है। तो इंडिया की जो रैंक है, ठीक है, वो फोर्थ नंबर पे है। ठीक है, और अभी जो जो सबसे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्गेस्ट मिलिट्री है वो चाइना की है और सेकंड नंबर पे यूएसए है। ये जो इंडेक्स निकाली गई है, ठीक है, वह इंडेक्स जो है वह कैलकुलेट की गई है कई सारे फैक्टर्स पे, जैसे कि बजट कितना खर्च करती है कोई कंट्री मिलिट्री पर, ठीक है, number of inactive and active military personnel कितने हैं, total air sea land and nuclear resources कितने हैं, एवरेज सैलरी कितनी दी जाती है, वेट ऑफ इक्विपमेंट्स कितने हैं, उनके बेसिस पर ये जो इंडेक्स तैयार की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केन बेतवा नदी इंटरलिंकिंग परियोजना है, ठीक है, एक केन बेतवा एक नदी का इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट है जो कि संयुक्त रूप से किस राज्य सरकार द्वारा चलाया जा रहा है। यहाँ पर बात की जा रही है कि जो केन बेतवा जो रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट जो है वह किन स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा इस प्रोग्राम को चलाया जा रहा है। तो इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, जो कि हमारे ऑप्शन सी में है आंसर। ठीक है, और अभी चीफ मिनिस्टर जो है मध्य प्रदेश के और उत्तर प्रदेश के, जिन्होंने एम ओ ए साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट, कि केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ठीक है, यह पहला प्रोजेक्ट होगा नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान, ठीक है, जो इसमें रिवर को इंटरलिंक किया जा रहा है।
ये दोनों जो स्टेट्स थे और सेंट्रल गवर्नमेंट इन ट्रिपार्टाइट मतलब इन तीनों ही, ठीक है, ने एग्रीमेंट साइन किया सेंट्रल ने और मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट और उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट, तीनों गवर्नमेंट ने साइन किया था। वर्ल्ड वाटर डे 22 मार्च को जो सेलिब्रेट किया जाता है उस दिन ये जो है एग्रीमेंट साइन किया गया है। इसका एम ये है कि जो मध्य प्रदेश में जो केन रिवर है उससे जो सरप्लस वाटर जो है वह बेतवा रिवर में जो है वह ट्रांसफ़र करना, ठीक है, ताकि यूपी के अंदर जो है वह इरिगेट ड्रॉट प्रोन एरिया जो है बुंदेलखंड रीजन वाला वहाँ पर पानी प्रोवाइड करवाया जा सके, ठीक है। ये कई सारे रीजन्स में आता है, ठीक है। इसी प्रोजेक्ट में, ठीक है, एक डैम भी बनेगा, ठीक है, दौधन डैम, और एक 230 किलोमीटर की कैनाल भी बनाई जाएगी। केन बेतवा जो है वह 30 रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट में से एक है, ठीक है। केन और बेतवा ये जो दोनों रिवर्स हैं यह मध्य प्रदेश की रिवर्स हैं, ठीक है, और जो यमुना यमुना जो रिवर है उसकी यह ट्रिब्यूटरी है। अगला क्वेश्चन है, सार्वभौमिक बैंकों और लघु वित्त बैंकों के अनुप्रयोगों का मूल्यांकन करने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा गठित स्थायी बाहरी सलाहकार समिति का प्रमुख कौन है? यहाँ पर सिंपल बोला गया है कि अभी एक कमेटी बनाई गई है, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। जो एप्लीकेशंस आएंगी यूनिवर्सल बैंक, जैसे जो हमारी जितनी भी हमारी पीएसपी हैं, पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो गई या फिर प्राइवेट सेक्टर्स बैंक हो गए, ठीक है, या स्मॉल फाइनेंस बैंक हो गए, ठीक है, इनकी जो भी एप्लीकेशंस डालता है कि हमें बैंक के लिए अप्लाई करना है, तो उनके जो एप्लीकेशंस आएंगे, ठीक है, पर्सन्स के जो भी ओपन करना चाहता है यूनिवर्सल बैंक या फिर स्मॉल फाइनेंस बैंक को, उन एप्लीकेशंस को इवेल्युएट करने के लिए, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कमेटी बनाई है, ठीक है, और उस कमेटी के हेड कौन है आपसे ये पूछा गया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है श्यामला गोपीनाथ, ऑप्शन सी में ये आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये हेड है जो स्टैंडिंग एक एक्सटर्नल एडवाइजरी कमेटी बनाई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, जो इवेल्युएट करेगी एप्लीकेशन यूनिवर्सल बैंक्स की और स्मॉल फाइनेंस बैंक की, ठीक है। यहाँ पर ही आपने लिखा होगा, ठीक है। Reserve Bank of India announce the creation of a standing external advisory committee under the chairmanship of Shyamala Gopinath, जो कि यूनिवर्सल बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक की एप्लीकेशन को इवेल्युएट्स करेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ और याद रखना, ठीक है, ये किस लिए, ऑन टैप लाइसेंसिंग के लिए। इसमें क्या होता है ऑन टैप में कि आप ना कभी भी आकर जो है वह एप्लीकेशन डाल सकते हैं कि हमें स्मॉल फाइनेंस बैंक या यूनिवर्सल बैंक के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रेस्टिजियस व्यास सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है डॉक्टर ये प्रोफेसर शरद पागड़े, ठीक है, पागड़े, ठीक है, जो कि ऑप्शन डी में आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। ये जो प्रोफेसर हैं यह हिंदी राइटर है और इनकी जो नोवेल है उसका नाम है पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी, ठीक है, जिसके लिए इन्हें प्रेस्टिजियस व्यास सम्मान दिया जाएगा प्रोफेसर शरद पागड़े को।
अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने 300 मीटर की दूरी पर मुक्त अंतरिक्ष क्वांटम संचार का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया? तो इसका सही आंसर है इसरो। यहाँ पर बात की जा रही है कि जो इसरो है, ठीक है, ठीक है, इसरो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सक्सेसफुली उन्होंने डिमॉन्स्ट्रेट किया एक फ्री स्पेस क्वांटम कम्युनिकेशन 300 मीटर की दूरी पर, ठीक है, क्वांटम टेक्नोलॉजी के द्वारा स्पेस में कम्युनिकेशन को सक्सेसफुली एक डेमो लिया है इन्होंने, ठीक है, इसरो ने। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने सक्सेसफुली, ठीक है, 300 मीटर की एक डिस्टेंस पर एक क्वांटम कम्युनिकेशन के थ्रू जो है फ्री स्पेस में कम्युनिकेशन किया, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने बात की गई कई सारी टेक्नोलॉजीज वगैरह की, ठीक है, जिसके थ्रू ये कम्युनिकेशन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला सरकार संचालित पशु एम्बुलेंस नेटवर्क किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस राज्य ने लॉन्च किया है इंडिया का पहला गवर्नमेंट रन सरकार के द्वारा चलाए जाने वाला एनिमल एम्बुलेंस नेटवर्क। तो इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बनाया जा रहा है, मतलब क्या चलाया जा रहा है, यहाँ पर भारत का पहला सरकार द्वारा संचालित पशु जो एनिमल होते हैं एम्बुलेंस नेटवर्क शुरू किया जा रहा है। यहाँ पे कुछ रिवीजन है आंध्र प्रदेश के बारे में, जैसे कि रामा तीर्थम टेम्पल कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश और ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जिन्होंने गो इलेक्ट्रिक कैंपेन स्टार्ट किया है। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किया था e Raksha Bandhan online training cyber crimes के ऊपर। पोर्टुलाका लालजी ये आंध्र प्रदेश में डिस्कवर की गई थी, ये स्पेसीज है एक। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने रिसीव किया इडा से परमिशन ताकि वह स्टेट के अंदर अपनी इंश्योरेंस कंपनी बना सकते हैं। विमेंस को एम्पावरमेंट करने के लिए आसरा स्कीम लॉन्च की गई है। जगन्नाथ जीवा क्रांति स्कीम लॉन्च की है। निगाह ऐप ताकि इलेक्शंस क्लीन और हेल्दी हों। जो यहाँ के चीफ मिनिस्टर्स हैं, सॉरी चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, उन्हें Skoch chief minister of the year award प्राप्त हुआ। एलजी पॉलीमर विशाखापट्टनम में एक कंपनी थी जिसमें स्टायरीन गैस लीक हो गई, उस कमेटी उसकी जांच पड़ताल के लिए कमेटी बनाई गई थी, उसके हेड जो है वो है नीरव कुमार प्रसाद। नेक्स्ट जो है जगन्ना विद्या कनुका स्कीम आंध्र प्रदेश में लॉन्च की गई है। इसी के साथ जो है वो लो कॉस्ट के जो घर हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे, जिनका नाम है पैदलाना दरेकी इलो। नेक्स्ट जो सीएम है यहाँ के वो है हमारे Y S Jagan Mohan Reddy, governor B Harichandan. Rajiv Gandhi Rameshwaram national park है, श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क है, मौलिंग नेशनल पार्क और पापीकोंडा नेशनल पार्क यहाँ पर स्थित है। आंध्र प्रदेश की लोकेशन आप देख सकते हैं, ये रहा आंध्र प्रदेश, तेलंगाना इसी से कटके बना था, ठीक है। ये उड़ीसा के साथ, छत्तीसगढ़ के साथ, तेलंगाना, कर्नाटका और तमिलनाडु, ठीक है, इनके साथ अपने बॉर्डर शेयर करता है पांच स्टेट के साथ। सबसे उड़ीसा, देन फिर उसके बाद छत्तीसगढ़, फिर तेलंगाना, तेलंगाना के बाद कर्नाटका और देन तमिलनाडु।
अगला क्वेश्चन है कि किस मंत्रालय ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए पोषण अभियान शुरू किया है? तो पोषण अभियान शुरू किया गया है ministry of social justice and empowerment के द्वारा। तो ministry of social justice and empowerment जिनके द्वारा लॉन्च किया गया पोषण अभियान, जिसमें जितने भी एल्डर पीपल्स हैं, जितने भी वृद्ध जो बूढ़े लोग हैं, उनको प्रोवाइड किया जाएगा न्यूट्रिशन, ठीक है, सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा, न्यूट्रिशन सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। जो जितने भी इंडिजेंट एल्डर्स हैं, ठीक है, जो कि ओल्ड एज होम्स में नहीं रह रहे हैं या फिर जिन्हें मेल न्यूट्रिशन की काफ़ी गंभीर विक्टिम है वो लोग, ठीक है, उन सभी को जो है वह खाना प्रोवाइड किया जाएगा, वो भी काफ़ी न्यूट्रिशन वाला जो खाना है वो प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी लिखा हुआ the funding for the scheme is from the senior citizens welfare fund. Next question है, हैशटैग फ्रीडम पाइनएप्पल अभियान समाचारों में है, यह किस कंट्री से संबंधित है? तो इसका सही आंसर है ताइवान से संबंधित है, ठीक है। हैशटैग फ्रीडम पाइनएप्पल, ये आप ताइवान देख सकते हैं मैप में, ठीक है। और ये क्या है, ताइवान स्ट्रेट है यहाँ पर, ये साउथ चाइना सी है और इधर पैसिफिक ओशियन है, यहाँ पे ईस्ट चाइना सी है, मतलब नॉर्थ में आपको ईस्ट चाइना सी दिखेगा, वेस्ट में आपको ताइवान स्ट्रेट दिखेगा, यहाँ पे आपको साउथ चाइना सी, और अगर ईस्ट में देखेंगे तो आपको यहाँ पर पैसिफिक ओशियन जो है वो नजर आएगा, ठीक है। ताइवान की जो कैपिटल है वो क्या है, ताइपाई है, और उसके बाद करेंसी यहाँ की न्यू ताइबियन डॉलर है। और यहाँ पे एक लुजॉन स्ट्रेट भी है, यहाँ पे दिख जाएगी आपको, ठीक है, ये एक लुजॉन स्ट्रेट है यहाँ पर, ठीक है। टाइज बिटवीन चाइना और ताइवान के बीच में एक एक्चुअली डिस्प्यूट वो चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ties between China and Taiwan which have historically been rocky over issues, issue ये था कि sovereignty foreign relation and military buildup are now being tested by pineapple. एक मार्च की बात है जब चाइना ने बैन कर दिया था, ठीक है, ताइवान से पाइनएप्पल को, ठीक है, China ban the import of pineapple from Taiwan, ठीक है, alleging there was a risk of harmful creature that could threaten its own agriculture. उसने बोला कि हमारे खुद की जो एग्रीकल्चर है उसको नुकसान पहुंचा रहा है, इसलिए हम पाइनएप्पल को ताइवान से इम्पोर्ट नहीं करेंगे। सिंस then जो एंग्री ताइवान था, ठीक है, refuted China's claim of pest being found in imported pineapple, ठीक है, जो सीड्स जो पेस्ट वगैरह दिए जाते थे उन्होंने बोल दिया कि हम वो भी इम्पोर्ट नहीं करेंगे, which has gone and insisted. तो इसी को लेकर जो है वह दोनों के बीच में इश्यूज़ को लेकर जो है ये कैंपेन चलाया गया ताइवान के द्वारा, ठीक है। हाल ही में पब्बी एंटी टेररिज्म 2021 का संयुक्त अभ्यास खबरों में है, यह किस संगठन द्वारा चलाया जाएगा? यहाँ पर बात की जा रही है कि एक पब्बी एंटी टेररिज्म 2021 ज्वाइंट एक्सरसाइज काफ़ी समाचारों में है, ये किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कंडक्ट जो है करवाई जाएगी? तो इसका सही आंसर है Shanghai corporation of organisation, option C, ठीक है। जो ये पहला वाला क्वेश्चन था हैशटैग पाइनएप्पल वाला, इसे आप ऐसे याद रखना कि ये जो हैशटैग फ्रीडम पाइनएप्पल अभियान जो है वो किस कंट्रीज़ के बीच में एक इश्यूज़ को लेकर चल रहा है, तो चाइना और ताइवान के बीच में।
ठीक है, और यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि जो पब्बी एंटी टेररिज्म 2021 ज्वाइंट एक्सरसाइज जो है वह संघाई कॉर्पोरेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो है वो कंडक्ट करवाई जाएगी। ठीक है, पब्बी एंटी टेररिज्म 2021 ज्वाइंट एक्सरसाइज जो कि कंडक्ट की जाएगी एससीओ के द्वारा। ठीक है, और जो मेंबर्स होंगे संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना जो है, इन सब एक्सरसाइज को ज्वाइन वाइन करेंगे। ठीक है, रिविजन आंसर्स की बात करें तो यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में 149 कंट्रीज़ के बीच भारत की रैंक कितनी है? 139। यहाँ पर आपसे पूछा गया था कि वर्ल्ड वाटर डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? 22 मार्च को। जापी जोरई गमोसा, ठीक है, ये असम से ही बिलोंग करते हैं। ठीक है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, ठीक है, ये फर्स्ट इंडियन थे जिन्हें इन्वाइट किया गया था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेस्टिजियस लिंकॉल्न सेंटर हॉल में। कर्नाटका ने इंक्रीज़ किया है state government employ retirement age, ये कर्नाटका गलत है, इसका सही आंसर है तेलंगाना, क्योंकि तेलंगाना ने इंक्रीज किया है कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनकी जो रिटायरमेंट एज है 61 होगी। आप सभी के लिए क्वेश्चन है कि 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आप इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में दीजिए। यहाँ पर याद रखना 2019 की बात की गई है, जबकि मैंने आपको पढ़ाते वक्त बताया था 2020 भी। नेक्स्ट है कि इंडिया की जो रैंक है ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स में वो कितनी है? फर्स्ट स्टेट इंडिया का कौन सा है जिसने एथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2021 को अडॉप्ट किया है? किस एक्ट्रेस ने जीता है नेशनल फिल्म अवार्ड 2019 के लिए? अभी नासा का, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटर कौन बना है, किसे नॉमिनेट किया गया है? आप सभी इनका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। Thank you so much.